हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और यहां मैं आज लेकर आई हूँ काफी लॉंग टाइम बाद टेरो कार्ड डीडिंग काफी चीजों पर वीडियोस हो गई थी टेरो कार्ड पर काफी टाइम से कवर नहीं किया था मेरे चैनल पर तो चलिए आज स्टाच करते हैं आपके लिए टेरो कार्ड डिल टेरो कार्ड में आज हम जो लेकर आई हूं मै tissue favorite डिल और in a card is my favorite कार्डिस मजीशन कार्ड तो आज जो डेडिंग में लेकर आई हूं वह इस टॉपिक पर है कि क्या आप अपने राइट डारेक्शन में अपनी जिन्दगी में बढ़ रहे हैं आप जो डिसीजियन ले रहे हैं क्या वह आपकी जिन्दगी के लिए आपकी फूचर के लिए बै करती हैं फर्स्ट इस नेगटिव सेकेंड इस पॉजिटिव कई बार हमारा दिमाग दिल पर हावी हो जाता है और दिल दिमाग पर हावी हो जाता है और लोग या तो दिल की बात सुनते हैं या दिमाग की बात सुनते हैं पर रियालिटी इस दिस की ईश्वर आवाज आपक सेन्स लेते हैं और दिमाध प्रैक्टिकल होे होना और वो हमेशा अपने ही फायदी को पिर्फर करता है तो यह है दोनों का एक बोलिंग एक साथ का ही balance होता है बट अगर intuition की बात की जाए तो intuition वो होती है जो हमारी soul की नरवा जाती है जो हमें connect करती है ईश्वर से जो हमें universe power से connect करती है जैसे कि for example करें लोग मुझे पूछते हैं tarot card work कैसे करते हैं lots of friends ask me कि it's very amazing की हमें जो जवाब चाहिए वो ऐसे कैसे मिल जाता है इसे तो मैंने का जैसे ये mobile work कर रहा है जिससे फॉनर के पूछ रहे हो कि ये कैसे work करता है ये भी एक energy है वैसे ही tarot cards भी energy से work करता है मैं कुछ बोल रही हूँ वो record हो रहा है तो ये already था किसी इंसान ने इस पर खोच की बस इतनी सी बात है और इसी तरह से universe energy भी है बट अभी इंसान के इतना level नहीं है कि उसकी खोच को वो complete कर सके इसलिए ये चीज़ है ये tarot cards होगा ये सब चीज़ें वर्ल्ड वाइड प्रेमस है और valid है और certified भी है काफी जगहों से काफी लोग इसको cross check कर चुक हैं तो दिनों very well चलिए start करते हैं without waste of a time मैं camera को थोड़ा सा असे कर दो so चलिए मैं start करते हूं shuffle में यही कर रहे हूं ठीक है? best of luck for all ये जो reading है I hope okay तो हम ये देखेंगे तो हम ये देखेंगे कि ये जो cards हैं ये cards हैं ये आपकी life के बारे में क्या कहते हैं ये collective reading होगी इसमें मैं कुछ sign आपको बताते जाओंगी क्या क्या चीज़ें हैं किस way में जाने पर किसको क्या लेना है कुछ में hint देती जाओंगी reading collective है reading हम collective ही ले रहे हैं चीज़ें so best of luck all यहां मैं बता निक्यों मुझे बार बार ऐसे आ रहा है कि मैं choice दे दूँ तो चलो मैं आपको तीन choice देती हूँ my favorite because पाथ की बात हो रही है life के पाथ की बात हो रही है तो आपको three choice दे रही हूँ first choice this beautiful plan for you okay यह यहां रखे हैं तो यह first choice है आपकी okay इस वक मेरे पास अभी कुछ के कहते हैं मैं थोड़ा से जल्दवाजी है मना रही हूँ video because मुझे लगा काफी gap हो गया बला लेनी चाहिए और आज तो महादेव जी के सावन के सौमवार स्टार्ट है तो इससे खुबसूरत और क्या हो सकता है कि life path के बारे में लोगों को उनके जानकारी मिले ना कह सकते हूँ कि बहुत strong inner soul के वाज आ रहे थी कि या टेरो कार्स की वी जो बनानी है life path पे है तो बस बना रहे है तो second आपका options है cute से प्यारे से हमारे बहुत भगवान के इस चैच्छी यो परके cute ही से है second option से आपके इसे हम यहां रख रहे है two options मैंने आपको दिया I think two options is sufficient because फिर बहुत बढ़ी हो जाएगे video है ना तो first option is plant second option is the statue of Buddha ji okay so तोनों की आपकी थोड़े थोड़े आपको जलख मिली रही है थोड़े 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 आपको जलख मिली रही है yeah okay so इसकी लीग भी आपको दिखी रही है the first option is this second option is this okay so best of luck all हम चार्ज करते हैं मैं फर्स्ट पाइटे है फर्स्ट कार्ड आ गया है second card भी आ गया है first card आया है three of vands का okay three of vands हमको यह बताता है कि आपको अपने comfort zone को break करने के जरुवत है जिसके साहारी आप खड़े हुए है उसको थोड़ा सा निकल कर और चलने के जरुवत है तो universe आपका साथ देगा आप जो चाहते हैं वो चीज़ें आपकी जिंदगी में आएंगे because आप अपने comfort zone को break करेंगे और जब comfort zone को कोई इनसान break करता है यह देखिए यह इनसान इन तीन चीज़ों के भरोसे था पहले पर इसने क्या किया इन चीज़ों को break है इन चीज़ों को छोड़ कर आंगे बढ़ने के हिम्मत की और यहां से यहां पहुचा है और यह आपकी आंगे की growth out of city decided है मतलब ऐसा कुछ universe message में receive कर रही हूं कि आपको बाहर निकलना होगा आपको अपने comfort zone को break करना होगा आपको अपने city के बाहर निकलना होगा आपको अगर अच्छी growth चाहिए तो जहां पर है उससे आंगे बढ़ना ही होगा क्योंकि life is a journey not destiny यह एक ज जब आप करेंगे break तो definitely you receive universe world support because कहते हैं जब एक बच्चा या चुडिया का बच्चा भी उड़ना सीखने के लिए निकल जाता है चुडिया उसे चुड़के चली जाती है तो definitely वह उस लिए पहुंच जाता है automatically कि चीजें उसको आ जाती है तो आप जब अपनी comfort zone को switch करके निकलेंगे तो आपको चीजें receive ऐसी होने लगेंगी कि automatically आपको समझ आएगा कि आपका decision कितना अच्छा था अब हम देखते हैं आपके लिए next card regarding to finance आपके लिए path क्या बता रहा है आप जिस path पे चलो regarding to finance क्या आ रहा है देखिए cheating card से seven of sorts का card है मतलग कुछ चीजें सही way मे नहीं जा रही है for financially regarding if you want to earning if you want to money growth तो it's not right direction जो आप कर रहे हो उसमें कुछ और करने की जरूत है money growth नहीं आस रही है यहां और आने में आंगे थोड़ी और complication हो सकते हैं ऐसा यह बता रहे है कार्ट मुझे अब मैं बात करती हूँ आपके पर्सनल लाइव की हैंग मैं तो देखे एक्चुली यह कार्ड मेरे सफल से पहले एक्दम से उचके निकला है तो डेफिनिटली आप यह देख सकते हो अगर present condition देखी जाए तो अच्छी नहीं है बहुत painful चीज से आप गुजर रहे हैं और एक hangman बने हुए हैं just like कि कोई फर्ट नहीं परता हम तो हर चीज को maintain कर लेंगे बिकोज हमें maintain करना बहुत अच्छी से आता है तो वो सब चीज एक होती है ने इंसान को कि हमारा दिमाग की दिखेस इंसान के दिमाग के आसपा से रोशन निकल रही है तो क्या हो रहा है यह इंसानी सोच रहा है कि मैं तो मेरी बुद्धी बहुत तेज हो और मैं सब चीज से उसको खोल नहीं पारें जबकि आपके हाथ बंदे हुए नहीं है तो बुद्धी कर क्या फायदा तो यहां पर प्रिजेंट कंडिशन अच्छी नहीं दिख रहे है पर जिस रास्ते पर चल रहे हैं उस पर चल के अगर पात की बात की जाए तो क्या आपकी फूचर में च सारे में इतनी सारी नहीं लूँगी तर्स फ्यू दिखाऊंगी आप कोटी क्या आया है बॉटम एनरजी हम देख लेते हैं वील ओफ फॉर्चुन सबील फॉर्चुन अलवेज से लखी चार्म आपका लख घूमेगा अकॉर्डिंग यू अकॉर्डिंग यू जो चाहते हो शिद्दत से लग जाओ वो चीज आपको मिलेगी इन यूर परसनल लाइप यूर परसनल लाइप हमारा जो निकला था वो यह था फॉर्स्ट कार्ड हमारा था क्योन ओफ पैंचिकल तो आप जिस डारेक्शन में बढ़ रहे हैं इन परसनल लाइप वो आपको फाइनिशरी सिक्योर्टी भी देगा मतलब वो आपका गुड लख लेके आएगा वो आपके लिए एक गुड लख है अगर इफ यू आपका ग लख है आने वाला है जो परसनल लाइप है जो आप जिस वे में अभी प्रेजंट में हैं जिसकी वज़से शायख अब भी बैं केल रहे हो हैं मैं फिल कर रहे हो इसजरी स्जुन कर रहे ओंप इस són गूर्ट लख यह आपका गुड लख है यह आपका गुड लख है यह आप यह चीज बहुत बहतरीन होगी और बहुत खुबसूरत होगी और यह आपको एक सेटल पेखे किया है कि अबंडनेंस इस लेवल पे है कि उपर सेलिब्रेशन हो रहा है नीचे से भी ग्रोथ बनी हुई है चीज़े पैंपरिंग है यहां पर दिख रही है यह टेरो कार्ट जो देखते हैं देनो वेरी वेल अकॉर्डिंग नहीं जाना यह जैंट्स के लिए बिचाता है जैंट्स हो करें वो ले लिजेगा सब लोग मत लिजेए ओके वो जो भी है वह आपके लिए एक गुड़ लेके आएगा फाइनेशली ग्रोथ लेके आएगा फाइनेशली सेफ एंड सिक्योर्डी लेके आएगा जिसके बारे में इस वीडियो को देखते वक्त फिर्स्ट थेंगिंग आपके लिए राइट पाथ है और देखे मैं एनरजी दिखाती हैं कि इत्ते सायरी कार्ड गरे थे और हम पाथ की डीडिंग कर रहे हैं तो अ अब हमानेशली की बिद्दि की ख़िड्की खुलेगा वस्सक्ति समझे सब्ज़ब इसको प्रिदिजिन लेंगा तो होता है कि इंसान किसी चीज की बारे बहुत लॉंग तैम से सोच रहा है सोच रहा है तो मुझे जो इन्टुशन आ रही है मुझे उसके संग जाना पड़े का सौरी यह वर्स वाइज भी हो सकता है हजार लोग देखेंगे तो सबके उपर एक जिसन लागू नहीं होगा ना तो जिसको यह पता हो कि हां मैं ऐसा कर रहे हूं या मैं ऐसा कर रहा हूं तो इस पर यह जाएगा आप जट्पट डिसियन लेंगे देखो कितनी फॉरिड हो कि यह डिसियन ले रहा है तो जब इंसान को feel हो जाते है, then वो बहुत fast decision लेता है, तो fast decision ही आप लेंगे, या लेंगी, या सामने वाला लेगा, vice versa, चीज होगी, quick हो, quick, कितना तुरंट, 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 expectation से परे, ऐसे चुट की बजाते हैं, चीज होगी personal life में, then क्या होगा, दिखे beautiful proposal, because ये personal line पे हम चले गए थे, cards गरे थे, energy दिखा रही हो, फिर क्या होगा, इसी वे में जब आप जाएंगे, proposal होगा, proposal के बाद क्या होगा, थोड़ी कुछ confusion create होगे, यहाँ पर कुछ discussion होगा, क्योंकि एक होता है ना, कि propose के बाद आप आगे साथके, कुछ decision लेना चाहते हैं, तो बीच में आपको कई लोग confuse करेंगे, ऐसा भी होगा, and then उसके बाद गाद एनरजी बहुत जादा है, आप angles, उसमें भी negative thoughts भी create कर सकते हैं, and you thinking maybe it's not right, something इस तरह की कुछ पेजीदा चीजे जिननेगी में आ सकते हैं, move on का भी सोच सकते हैं, and then finally, oh beautiful card, मैंने खुद card नहीं देखे थे, आपके सामने निकाले, it's a lifetime security card, end of life, it's a beautiful commitment, because this card is a pentacle card, pentacle card is sign of earth, earth क्या देती है, हमें जमीन क्या देती है, security देती है, lifetime security देती है, हमारा शरीर जो है, पंच तत्तों से बना है, और पंच तत्त में ही विलीन हो जाएगा, है ना, तो ये अर्थ का sign है, और अर्थ का sign बहुत मजबूत होता है, बहुत strong होता है, lifetime आपको abundance देता है, professional life, okay, it's a good right path, या थोड़ा सा, देखो, आप professional life में ये बन सकते हो, दूसरों को आप दान दो, इतना बन सकते, इतना कर सकते, दूसरों की life को आप से दारो, आप इतना कुछ कर सकते अपनी जिन्दगी में, कि इंसान देखो, कितने अच्छे से दे रहा है, पर ये बुद्धिवान बहुत है, ये बेपकूफ नहीं है, ये इंसान को नहीं दे रहा है, ये इसको दे रहा है, ये जानता है ज्वेनन कौन है, तो बेपकूफ बनने वाले इंसान हमें से ये नहीं है, आप बहुत समझदार इंसान हैं और आप वेबकुफ नहीं बन सकते हैं और आप आगे जाके इन ये प्रोफेशनल फील्ड जो मेरे व्यूर देख रहे हैं आप इतने राइट पार्ट पे हैं कि आप आगे जाके वह अबंदन्स प्रेस करने वाले हैं कि आप दूसरों की जोब देने वाले हो सकते हैं आगे जिस पात पर चल रहे हैं तोड़ा सब यह चीज आएगी क्योंकि यहां पर मनी के रिगार्डिंग इट्स कुछ सम्थिंग हिडल्स आया था तो डेफिनेटली यहां पर भी कुछ चीजे हैं कि आपको राइट डिसियन लेने के जरूरत ह आपको राइट वे में अफट करने के जरूता है ताकि मनी का सर्कुलेशन बना रहा है अच्छे वे में अब हम क्या देख रहे थे हैं आपकी राइट पाथ परसनल लाइफ के रिगार्डिंग हो गया प्रोफेशनल लाइफ के रिगार्डिंग राइट पाथ हो गया अब हम ओवराल देख लेते हैं यह फास्ट पाइल चल रहे हैं है ना प्लाइंट जिन्हों ने स्लेक्ट लेक्ट लेकि आपको थोड़ा सा अपनी उपर ध्यान देना जरूरी है कहते हैं नहीं कोई करना जरूरी है, आप जिसे क्यार करें छुद कि करवा करेंगो duy कि कर्से रिऄंगे तब पी दुनिया कत्ड करेंJean अगर अब हर किसी की हां में हां मिलाएंगे गलग चीजों को भी accept करेंगे तो it's not good because अब कभी-कभी चीज़ें रिस्पेक्ट के लिए कहीं पर जिद करना भी जरूरी होता है तो ये message मुझे आ रहा है और ये वाइस वर्सा हो सकता है ये message ऐसे है कि कभी-कभी अपने ego को छोड़ देना भी जरूरी होता है क्योंकि ego को तो मैं नहीं बोलूँगी self-respect के में बात करूँगी तो कभी-कभी अपनी self-respect को ego बनने से बचाना चाहिए बट हाँ जहाँ चीज से self-respect की हो वहाँ बट चीजों को maintain करना चाहिए अच्छे से बट इगो में चीजे convert हो जाएं यह आवास हमको खुद हो जाता है कि हम गलग चीज के जिर कर रहे है तो उस चीज से बचना चाहिए यह चीज यह card बता रहा है कि आपको balance करना आना चाहिए ओके हर phase में और regarding to your health also so very amazing just now already मैं वही बोल रहे थे और नीचे देखो क्या एनर्जी है टेंप्रेंस एक हजार एक परसेंटों just now मैंने अल्रेटी बैलेंस की बात की और आप यह देखो क्या है balance card here it's a you can't have word because you tarot card देखते हैं already मेरे देनों very well it's a really amazing really amazing so yeah definitely it's a really amazing because balance आगया है balance आगया है तो बचाहिनी कुछ सबसे बड़ा card आगया balance का कि आपकी जिंदगी में balance बहुत खुप सुरुती से आ सकता है with आपकी health also तो आपको इसी पर work करना है है ना जगडिंग में नहीं पसना है या तो इना या इदर मेरा बहुत यह चीज है जो मेरे विवर है देनों very well कि चीज को ना clear रखना चुआ है okay so finally मैं overall निकाल रहे हूं कि overall जिस पात पे आप चल रहे हैं अपनी जिन्दगी के जिस पात पे आप चल रहे हैं जिन्दगी के वह क्या है क्या लेकर आ रहा है okay test your flow देखिए कुछ ऐसा चल रहा है इस वक्त आपकी जिन्दगी में something is fighting तो यह overall हो सकता है यह अपकी personal life भी हो सकती यह आपकी professional life भी हो सकती है अब यह जो चीज है यह आपको आंगे क्या दे रही है देखते हैं thinking in your mind कि you have a lots of choice तो आप यह fighting कर रहे हैं because आपको ऐसा लग रहा है you have a lots of choice but इसके बाद हम देखते आने क्या रहा है load अगर मैं तीनों कार्स को पकड़ूं तो देखिए क्या हो रहा है बाद में some time हम चीजों की वज़े से कुछ चीजों की वज़े से fighting कर लेते हैं यह सोचे कि we have a deal everything in our life but then क्या होता है load आज़ता है तो वही एक general life दिखा रहा है maybe शैक कोई cycle है जो complete नहीं हुआ है आपका that's a reason क्या होता है देखो जब तक कोई cycle complete नहीं होता है आपकी life में abundance नहीं आ सकते हैं यह it's a reality देख लो three of thoughts यह painful है किसी यह देखो क्या है तो यह देखो क्या है दो जनों के पीच में कोई तीसरा उसकी वज़े से यह चीज ऐसे कुछ है यह personal life भी हो सकती है professional life भी हो सकती है personal life तो simple सब लोग समझते है इस sign को you know very well everyone कि yes क्या है दो जनों के पीच में और पर इसके पीचे क्या है देखिए प्राथ ना इस वर से क्योंकि अपने हाथ जोड ली है इंसान में कि या भगवान ही कुछ रास्ता दिखा दो मुझको सब very beautiful beautiful मैं इसलिए बोल रही हूं क्योंकि पहले ऐसी चीज़े करते क्यों मुझे तो समझनी हाता लोग करते क्यों ऐसी चीज़ें ऐसी चीज़ें पढ़ते क्यों है कि दो और तीन और चार और पांच एक ही पर रहो ना तो यह प्राथना प्राथना की बात देखिए क्या निकला है अट्रेक्शन अनरजी यह वही चीज़ आ गई यह कही न कहीं किसी की लव अनरजी शो हो रही है कि कुछ लव रीजन की वज़े से फेसे ना समझनी कहीं पर अननेसरी की फाइटिंग हो रही है विकॉस यूस थिंग बस्टिंग इन मैं की विए चोई और यू तो चुछ लोग और कुछ रही लगल अट्रेक्शन अब इसके बाद हम क्या देख लेते हैं क्या यह राइट है एक आप यह पुड़की आया है इस समय यह जो अभी मैंने फाइनली निकाला है कि मतलब जिस वज़े से यह चीज हो रही है अगर आपकी लाइप में यह सुचिशन है कि सम्थिंग फाइट रीजन ओफ यह पर्सनल लव लाइफ और रीजन ओफ सम्थिंग की लॉट्स अप्शन देख रीजन रिलेक्स इन दिस टाइप तो यह आपको है फिर उसकी बाद वाद राइट इस नौट देखो क्या हो रहा है ताइब पुरक टावर जर जर हो रहा है सब लोग यहां वहां गिर रहे हैं इस तरह की situations आना जिन लगी में तो यह चीज है कि राइट भी नहीं चुल रहा है ठीके जिस वजह से फाइट हो रहा है वाला जो राइट बताया था वह अलग चीज थी यह जो बताया है यह अलग चीज है तो just now हम क्या देखो नीचे भी नहीं है fighting thoughts लिया हुआ है हाथ में okay so finally is finally a girl overall बोला जाए अब personal life तो हो गई है अब हम पूरी बोलू देख लेते हैं तो पूरी इसा आप से क्या रहा है नहीं है okay source again source energy source अब देखिये यह चीज से बचना होगा यह ब्रह्म में नहीं रहना होगा यह चीज से बचना होगा राइट चीज को select आपको करना होगा because क्या होता है this is card of soulmate card soulmate क्या होता है मैं अभी हाँ क्लियर पर देते हूं if you feel something with someone high level attachment without any बात बात भी नहीं हो रही फिर भी you feel something high level attachment with someone so that's the reason that person is your soulmate category okay so this is the soulmate category जहां पर पिछले जनम को रिषिता है जनम मों को रिषथा है ऐसा कुछ कहा आ जाता है कि attachment होता है कि होता है यह feeling कि किसा बी लड़ो जबलो पर नहीं उस इनसान को इनसान को एक नजर देखना है तो वह चीज जो feeling होती है यह होता है soulmate connection जिस चीज को show करता है यह card और जो दूसरा card है वो card show करता है bevel energy मतलग सिरफ पूपरी पूपरी रूप रंग को देखके आपकी सी पर फिदा हो गए वाली चीज और यह जो show करता है true card true love card because this is a angel angel है यहाँ पर जो blast कर रही है तो यह angel protection card होता है जिस वज़े से energy feel होती किसी के संग high level connectivity की जिसे आप नहीं निकाल पाते हो easily और जब आप right चीज को choose करेंगे तो क्या होगा आपके पात justice आएगा आपके पस इंसाफ आएगा justice card आया है और आप जो hard work करते आ रहे हैं वो paying off होगा बट इसके लिए क्या करना होगा आपको अपने confusion वाले तायरे से बाहर निकला होगा ओके तो यहाँ overall reading complete हो गई है right path की बात करो तो सिर्फ एक यह चीज negative आई है everything is right direction बट एक यह चीज नेगटिव आई है unnecessary कि fights कहीं पर आपका की हो रही है तो उस चीज से आपको command करकि उस चीज को polite way में deal करना होगा है ना यह मैंने इस जस्ट हटाया single cards देखने के लिए क्या निकलता है just a wheel of fortune wheel of fortune wheel of fortune घूम जाएगा देखो क्या होगा अगर आपने fighting mode में किया तो यह fighting mode में घूम जाएगा आपके प्रत पास negative चीजे ले आएगा मतलब अगर आपने negativity दी तो आप को positivity मिल जाएगे तो इस वे में घूमेगा तो जिस जहाट से आप चीज़ों को घूमाएंगे चाहेंगे तो इस वे में यह आएगा ओके तो यहां complete होती है मैं फर्स्ट पाइल के लिए अब हम चलते हैं अपने second pile के तरफ जिन्होंने cute से बादर जी की statue को select किया अब हुआ है प्लांट को यहां रख रख रेसे हैंशऑ के सौब so best of luck second pal जी नोने क्यों से बौदर जी को select किया हमार का अड़ गया है पहला present condition is very painful high level painful okay यह unnecessary की भी हो सकती है यह मुझे ऐसा भी हा रहा है unnecessary का load खुद ही create किया हुए खुदी मतलब खुदी ही जिम्मेदार है क्योंकि बात तो यहां पात की हो रही है तो यह reading इस तरह की है कि शायद खुदी ही जिम्मेदार है खुदी करे है सब कुछ है और फिर देन इस से चुछने पहुचके और जो मेरी प्यूर है उन्हें बहुत अची से पता है कि यह सब हमने ही किया है खुद का तो बच्ची से क्या जोरोते करने की प्रेश प्रेश कार्ड जो टेलो कार्ड दिखते हैं दिनों वहरी वैल इस इस अ मदर मतलब यह तो देखो आप पाथ की बात हो रही है यहां एक बिकॉस एंपरेश कार्ड इस प्रेगनेंट लेडि इस प्रेगनेंट लेडिस मीज नॉट इस आप माधर फिकर मधर ली फिकर है न यह देखिए एक लेडिस जो बहुत अच्छे से वैल है वैल रहल क्या बोलूँ मैं कि वैल सेटल सेल्फ वैल सेटल एंड एंप क्यों she know very well क्या चाहिए she know very well और यह शी ही नहीं होगा इसमें क्योंकि यह टेरो कार्ड है तो अगर आप जो भी है आप अगर जैंस हैं तो भी एक यह 35 प्लस इसको रिप्रेजेंट करने वाली फिगर है और यह इस तरह की परसन की बात हो रही है जो एक किंग रखता है यह र बहुत अच्छी बुद्धी रखते हैं because they connect with spiritual also यह spiritual बहुत अच्छे से connect है उन्हें पता है God उनको guidance देते हैं उनको पता है कि God उनको एक तरफ हाथ यहां पर एक तरफ यहां पर है दूसरा family को command करके family को deal करना balance बनाना चीज़े को बहुत खूबसूरती से आता है चीक है त अपने जिन्दगी को अपने command में चलाना इनकी कूबी है और यह इसमें काबिल है और यह हर रिष्टे को बहुत खूचुरती से निभाने में expert okay तो यह है एक Empress figure और Emperor भी आप देख सकते हैं तो यह Gents के लिए होगा तो 30 plus Gents है तो overall अब आप depend on you actually reality यह नहीं है reality यह है हो यह बट माइन भी से अभी इस level पर चल रहे हैं तो इसको control करने के जरुवत है यहां energy में मुझे death count शो हुआ है कुछ जरुवत है कुछ चीज गलत हुई है तो इसको सुधार के एक new beginning करने के जरुवत है एक new beginning करने के जरुवत है यहां देखिए सब चीज़े खतम हो गई पर फिर क्या हो रहा है फिर से वह उठा है ऐसा लग रहा है जैसे वह खतम हो गया पूरे तरह पर फिर भी वह उठा है उठने के बद उसने क्या किया उसने पूछा और आंगे बढ़ने का decision लिया वो जो यहां पर जो उसके पास था वही चीज उसने सोची और आंगे बढ़ने ले सकता हूँ अगें तो यह चीज है इसके बाद हम निकाल लेते हैं financially देख लेते हैं financially second pile के लिए देखिए किसी चीज से आप move on की सोच रहे हैं थोड़ा सा तो यहाँ पर कुछ चीजे हैं आप जिस way में कर रहे थे वो way ठीक था earning के regarding but कुछ move on आप कर रहे हैं कुछ reasons हो सकते हैं यहाँ पर हम personal life professional life की reading प्योर नहीं कर रहे हैं यह reading हो रही है life path की तो यहाँ पर यह चीज और यह चीज क्यों हो रही है energy नीचे की आई है कि दूसरों के interfere की वज़े से कुछ चीज खराब हो रहे है मतलब आपकी जिंदगी में कोई डाउन चीज या और चीजे डिस बैलेंस हो रही है तो इंटरफेर उस अदर परसन okay that's the reason okay so कौम रेक देते हैं then next thing yeah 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 यह energy थोड़ा सा चल रही है इस चीज की वज़े से भी चीज़ें हो सकते कि इंसान तलवार लेके हाथें बैटा है तो कोई आपसे बात करें तो कैसे करें कोई चीजों को कैसे समाने कोई चीजों को बैलेंस यह बनाना चाहे जहां पर चीज़ेंस होके हम अपनी खुद की चीज़ें को खुद बिगाड़ लेते हैं तो वह थोड़ा सा फ्वेज आपकी लाइफ में दिख रहा है ना परसनल लाइफ अगर हम बात कर लेते हैं अधर चीजों की definitely यह देखिए जो मैने कहा नीचे है अब दवर्ट कर क्या शो करता है यह शो करता है कि आप जिस डारेक्शन में है उसको थोड़ा सा आप चेंज करें तो आपको वह चीज रहेगी कि यूनिवर्स आपका साथ देगा और आप वह चीज पा लेंगे जो आपको चाहिए लाइफ तो यह भी हम यहां रख लेते हैं चलते पर नेक्स्ट कार्ड की तरफ हाई लेविल लोट यह जो वीडियो देख रहे हैं वह परसन इस तरह कि हो सकती है कि सेल्क मेड परसन जो अपने बूटे पर ही बने हो या और तैम जिन्होंने लाइफ में हर जीच को फेस करके अपने आपको एक बोलते ने कि दुबारा से बिल्ड करना एम्पिडर फिगर है ना और यहां पर हमारे पास वही कपल आ गया है इस अमेजिंग कपल आ गया है बहुत जल्दी किसी की मैरे ऐसे परसन से होने वाली है सेम हुँ जो एक जैसे सेम हुँ एक जैसे बाइन नीच्व तो इस तरह की कपल क्योंकि कपल काड आ गया है पास की बात हो रही है पर जिस डिरेक्शन में आप हैं उसमें थोड़ी सी चेंग जिस करने की जरूत है विकास लोड एनरजी आपकी चीजों को मुकाम पे नहीं जाने देखे चाहिए वो परसनल लाइफ हो या फिर प्रोफेशनल लाइफ हो वो ग्रोथ शायद कहीं न कहीं फिडर हो जाए लोड से निकलने के जरूत है आपको अब हम लेखते हैं नेक्स्ट आपकी हेल्थ के रिगार्डिंग वील ओफ वर्चियों वही मैंने कहाना कि आपका यह निसेसरी का चल रहा है इस चीज को कंट्रॉल कर लिया तो definitely वील ओफ वर्चियों आपके लिए घुमेगा उसी डैरेक्शन में घुमेगा वील ओफ वर्चियों रूल्स है वीनिवर्स का रूल से चीजे घुमती है अगर आप कोई चीज शिद्दत से चीजों को करते हैं जाए वह हैल्थ के रिगार्डिंग है या लाइप के रिगार्डिंग है या किसी रिलेशन्शिप के रिगार्डिंग तो डेफिनेटली वह फीदबेक आपकी तरफ आता ही है अब हम देख लेते हैं और क्या रहा है चैरियर एक्शन हो सकता है कोई एक बड़ा एक्शन चैरियर का रिप्रेजेंट टू बिग एक्शन अपनी नेगटिविटी को कंच्रॉल करके अपनी गलत आदतों को सुधारने की डिसीजन लेके इंसान अपनी खुद के एगो को परो परे रख के फिर कोई डिसीजन फास डिसीजन विकाज ये पाक्रेजिंग हो रही है तो फास डिसीजन को शो करता है चैरियर का क्योंकि यहां पर दो गोड़े हैं जिस द्रफ पर सभार है और सब कुछ है इस इंसान के पास पर कुछ इसको चाहिए जिसकी खोज में यह निकल चुका है तो हेल्थ हो गई, मनी होगी, परसनल लाइफ होगी, प्रॉफेशनल लाइफ हो गई, अब हम बात कर लें किस चीज़ की कर ल फूल एनरजी होती है कि जो चीज है और जो चीज चाहिए बस उसके बारे में सोच के आंगे बढ़ना, this is the full energy, मुझे यह चाहिए, I don't care, whatever, in this whole world, that's all, just like kids, कि मुझे चाहिए, चाहिए, अपना जूहला लेके वो चल दिया, ऊपर से उठाया है, कोई कुछ बोल रहा है, को यह भी हो जकता है, decision सही हुआ, तो तो अच्छा है, नहीं हुआ, तो बिट्रा खाई में टपकोगे आप, just like a kids energy, अब देखो, पीछे के आया है, रात की नीन उड़ी हुए है, इस वज़े से, तो definitely चीज है, जब गलत step हो जाते है, life तो ऐसा होता है, अब हम क्या, overall आपके नहीं देखिए आगया card, strength, definitely जिस पात पे चल रहे हो, बहुत खुशिरुत पात पे आप चल रहे हो, और जो आपने सोचा है दिमाग में, हो आपको एक strong बना रहा है, तो जिस वज़े से आप strong बन रहे हो, जिस सोच से आप strong बन रहे हो, उस सोच के back चीज को पकरने के जिस ए beautiful proposal card, जहां पर आप किसी को आँगे बढ़के कर रहे हो, propose या someone आपको कर रहे हो, या person life भी हो सकती है, या love life भी हो सकती है, professional life भी हो सकती है, यहां हम बात कर रहे है, overall reading की, या personal reading को हो नहीं रहे है, next card for you, definitely, कुछ इस तरह का दिखाया जा रहा है, कि देखिए जिस ए लेडी है, तो ये एक लेडी है, जहां पर कुछ चीजें इस वे में हैं, कि सारी चीजें ओपन नहीं है, इसकी, because ये देखो, ब्लैक कलर की, एक कैटर है, तो अबरी चीजें की ओपन नहीं है, ये एक जैंट्स भी हो सकता, कि आप लेडी भी हो रहे है, और आप देख रही है, तो ये जैंट्स भी हो सकता है, अपनी अपनी लाइफ के अकॉर्डिंग, अपनी अपनी लाइफ के अकॉर्डिंग चीजें हो सकती है, ये आप जैंट्स को भी सोच सकते हो, और आप लेडी को भी सोच सकते हो, ये पर ऐसा परसन है, जिसके बारे में आप जानते हो, कि काफी कुछ चीज़े हीडल है वाली चीज़े तो वो क्यों क्यों है क्यों क्यों है क्योंकि देखो इसके आंगे पहले कौन बैठा है एक black cat बैठा है black cat sign होता है किस चीज का कुछ ऐसी चीज जो open नहीं है complete something not something confusion वो चीज तो वो black cat उसका sign होता है complete not positive तो black cat क्या होता है उसका sign होता है यह किसी जन्स के लिए हो सकता है if you feel कि someone in your life कुछ चीज हिडल है तो वो चीज क्या है कि yes वो चीज उस वे में है कि कुछ चीज है जो आपको जाननी चाहिए पर शायद आपकी जानकरी में नहीं है और यह business के regarding भी हो सकता है अगर आप इसी business कर रहे हैं और कुछ ऐसा confusion है तो definitely yes कुछ चीज ऐसी है जो आपको जाननी चाहिए बिकॉस ब्लैकेट है ब्लैकेट है के लिए नहीं है चीज है ना कुछ चीज ऐसा है जो आपको के लिए नहीं है next हम देख लेते हैं पेइनफुल थर्ड मतलब तीन जनों मतलब दो जनों के बीच में थर्ड पार्टी टाइंप से आप कह सकते हैं तो सम्थिंग पेइनफुल तो उस पेइनफुल को रिलीज करने के तेपरेटली जरुत होती है अभी टाइंप हार्ड वर्क की बिचरुत है तोड़ा सा कुछ कम ही पेशिया सी दिख रही है जग्लिंग भी लग रही है मने के विकोश्या राइड डिरेक्शन में चीज़ें हो रहे हैं नहीं जो करनी चाहिए वह नहीं हो रही है कर रही है उनको थोड़ा सा लिकल्बिट अपनी चीज़ों में एड़िट करने के जरूत है क्यों क्योंकि चीज़ें उस वे में कम्प्लीटली नहीं है जहां यह कहा जा सके यह हंडेड वाइन परसन यू राइड आप एक राइट पाथ पर चल रहे हैं वैसा ऐसा नहीं है न तो वह चीज़ थोड़ा से देखने की समझने की डेफिनेटली जरूत है कभी कि भी क्या होता है देखो यह कितने प्यार से अपनी फिलिंग को कंट्रोल करी है पैंपर कर होरा है बट क्या होता है फिलिंग को प्रकमना इसंता बाइलेंस की जड़ोत होती है टाम बसी जरूत की जरूत होती है यह चीज़ कर दिखाता है कि यहने के अध्रिटिक करके चीजों को अपने जिन्दगी को बैलेंस में लाने की बहुत जरूवत है एन अगें वी रिसीव एनरजी कार्ड फूल कार्ड तो फंडर फंडर्वाइस नाइट जागरण अगें थीक है फाइनलि यह जो कार्ड जिन्हों ने चूज किया है वह एक हजरी परसन राइट उसमें नहीं है राइट पातपे नहीं है में यह बोल रहे हैं, बट येस आप तक 100 by 1% राइट पाथ पर नहीं चल रहे हैं, एक फाइनल कार्स पॉर यू, पेंटिकल्स इशू के रीजन हो सकते हैं कि आप पैसों को वेल्यू दे के किसी तरफ पर्सनल लाइफ या प्रोफेशनल लाइफ में आप पैसे की सिक्योर्टी के बारे में सोच के आप चीजों कर डिस्जन ले रहे हैं, बट है क्या? या, then, because you think कि आपर इस चीज को वेल्यू देने से, you receive victory, तो ऐसा होने से क्या होगा आँगे चलके? You feel, maybe this type, not sure, so depend on completely, everything is on your decision, okay, so best of luck, ये फाइल, second की रीडिंग में यहां आपक कम्लीट करती हूं, I hope, like you, this reading and this video, if you like, so please, like कीजीजी, subscribe कीजीए, new हूं तो, और यहां पर एकी platform पे आपको taro, reiki, meditation, auricular therapy के regarding, lots of video मिलेंगे, जो useful होती है, health के लिए, wealth के लिए, सबी चीजों के लिए, और life को transform करने के लिए, definitely, आपको यहां पर receive होंगी, so, bye bye, check your description, पूरा detail है, वहां आप मुझसे contact कर सकते हैं, मैं as a meditation advisor, और taro क रीटर और रेकी, इसके तोर पर भी काम करती हूं, bye bye, check your